सभी व्यूअर्स के लिए मेरा सलाम नमस्कार। मैं अजय कोहली। इस वक्त हम महू ग्राम पंचायत में पहुंचे हैं। यहां से एक नया चेहरा उभर कर सामने आया है। जनता ने एक तरफा प्यार उनको दिया, 902 वोटों से यहाँ से वे विजयी हुए हैं। सबसे पहले हम उनसे बातें करेंगे कि अपनी पंचायत से किन किन मुद्दों को लेकर वो चुनाव लड़े थे और जनता के बीच गए, जो जनता ने इतना प्यार उनको दिया। 905 वोटों से यहाँ से वे विजयी हुए हैं। 2800 कुछ यहाँ वोटें हैं और उनमें से लगभग 1300 कुछ वोटें उनको प्राप्त हुई हैं और यहाँ से वो जीत हासिल करके आगे आए हैं। और जानना चाहेंगे कि इस पंचायत की जो समस्याएं हैं उनको किस तरह देखते हैं अब। और सबसे पहले हम डीटीवी परिवार की ओर से उनको बधाई देना चाहेंगे बहुत बहुत। सबसे पहले इस जनता के लिए क्या कहना चाहेंगे जो आपको एक तरफा आगे लेकर आई, आपको जीत हासिल कराई?
मैं सबसे पहले तो अपने पूरे गांव वासियों का तहे दिल से शुक्र अदा करता हूं कि उन्होंने मुझे विजय किया है, चाहे जिन्होंने दिया है उनका भी और जो मेरे साथी हैं उनका भी, सबको मैं मान सम्मान दिल से करता हूं।
बात करें आपके पंचायत की तो आपकी पंचायत में सबसे अहम समस्या तो सड़कों की है। आपके घर का रास्ता भी जो है वो बिल्कुल कच्चा है, क्या मानते हैं? और अब आप खुद सरपंच हैं तो किस तरह देखते हैं?
इंशाअल्लाह मेरा सबसे ज़्यादा फोकस जो गांव का रास्ता है इन पे और एजुकेशन इन पे ज़्यादा रहेगा, क्योंकि एजुकेशन से जोड़ना नौजवानों का, बच्चों का ये भविष्य तय करता है इनका। और रास्ता तो आप देख रहे हैं, आप भी आए होंगे घूम के नहीं, तो एक भी क्लियर नहीं है, मतलब सब में कीचड़ है, कच्चा है, ये सबसे मेन मेरा पर्पज़ है विकास का।
मान लीजिए जनता, अगर आपकी बार आप जनता के बीच गए और जनता से अच्छा प्यार मिला तो अगर नेक्स्ट बार अगर आप चुनाव में उतरे तो क्या वादे होंगे? क्या वाकई में ये गलियां का वादा फिर से मिलेगा?
इंशाअल्लाह वादा छोड़ेंगे नहीं, पूरा कंप्लीट करेंगे ना, रास्तों का वादा वो छोड़ेंगे। कोई झंझट है जैसे एजुकेशन का है, कब्रिस्तानों पर अवैध कब्जा है, अवैध भूमि पे जैसे सरकारी प्रॉपर्टी अवैध कब्जा कर रखा है, सबको क्लियर कराएंगे इंशाअल्लाह। ऐसे कोई मुद्दा छोड़ेंगे नहीं बैक में कि मतलब कोई हमारे सामने ऐसा मुद्दा है कि भाई आपने ये नहीं किया, आपने नहीं किया। जैसे गरीबों का हक है उन्हें पूरा हक नहीं मिलता, राशन है, तो इंशाअल्लाह हम पूरा करेंगे और दिलवाने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह।
और बात करें यहाँ जल की, जो पेयजल है उसकी भी अहम समस्या है, महिलाओं को ये सबसे बड़ी समस्या है, तो किस तरह देखते हैं सर?
हाँ, ये भी एक समस्या है। रेनुअल परियोजना है, उस, अभी उसका काम प्रोसीजर पे है, उसको हम जल्दी से जल्दी करवाने की इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे। हाँ,
तो बाकी फिर से हम एक बार कहना चाहेंगे कि आपको बहुत बहुत बधाई और जनता के लिए आप एक खुद एजुकेटेड हैं और एजुकेशन के बारे में भी आपने बताया, तो किस तरह की कोई कमेटी वगैरह बनाकर या फिर गांव में मीटिंग्स वगैरह करके किस तरह शिक्षा स्तर को ऊंचा किया जाएगा सर?
हाँ, इंशाअल्लाह एक पंद्रह सूत्री कमेटी बनाकर गांव का विकास का एजेंडा हम तैयार करेंगे। उसमें एजुकेटेड हैं, जैसे गांव के पंच हैं और मौजूदा लोग हैं, उनकी हम एक टीम गठित करके नहीं विकास को अमली जामा पहनाएंगे। सबकी भागीदारी रहेगी इंशाअल्लाह। ऐसा नहीं है कि हम अपने ही चलाएंगे, ऐसा नहीं, पूरे गांव का जिन्होंने सहयोग किया उनका भी, जिन्होंने नहीं किया उनका भी एक कमेटी बना के नहीं विकास का एजेंडा तैयार करेंगे।
बाकी जनता के लिए क्या संदेश, क्या मैसेज देना चाहेंगे कि पाँच साल आप जनता ने आपको चुना है तो किस तरह मतलब आपके साथ जुड़ के वो विकास करें?
मैं तो यही कहूँगा भाईचारे से रहें, मिल के रहें, कोई पार्टीबाजी ना करें, क्योंकि हमारा परिवार है जो हाजी सरोमन का, ये किसी झंझट लड़ाई से दूर रहता है, ये भड़कानी बात नहीं करता।
हम्म। हम्म।
तो हम तो ये चाहते हैं कि जी भाई गांव में भाईचारा बना रहे और एक दूसरे से मिलकर रहें और नौजवान जो मतलब नशा से दूर रहें, एजुकेशन पे ज़्यादा ध्यान दें, क्योंकि एजु पढ़ा लिखा ही इंसान मतलब हकों का अधिकारों का लड़ सकता है, मतलब अनपढ़ इंसानों को गुमराह करते हैं लोग।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी बिल्कुल।
तो हम तो ये चाहते हैं कि मतलब पढ़ें और अपने हक की लड़ाई लड़ें।
जी बिल्कुल, धन्यवाद। ये मोहम्मद जुबैर जी हमारे साथ थे, जिन्होंने बताया कि जो जनता है या फिर यूँ कहें कि ग्राम पंचायत के जो लोग हैं उनको किस तरह आगे बढ़ाया जा सकता है। सबसे पहले उनका कहना है कि हम शिक्षा पर ध्यान देंगे, कमेटी भी तैयार करेंगे, जो ग्राम पंचायत की समस्याएं हैं उन सभी को पूरा कराएंगे और लोगों की समस्याओं को दूर करेंगे। अब यहाँ से हमारे साथ और लोग मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि देखिए सर, किस तरह देख रहे हैं अपनी पंचायत की समस्याओं को और जुबैर जी में आपको क्या खास बात लगती है सर?
अस्सलाम
जी।
मैं मोहम्मद सलीम, मेरे भाई हैं जुबैर जी, और इंशाअल्लाह हम गांव का जितना भी काम पेंडिंग पड़ा है उसे अभी से स्टार्ट करेंगे।
जी। हम्म।
मेन काम है जो कब्रिस्तान की सफाई है, कब्रिस्तान में भी चार दीवारी है, बाकी के रास्ते हैं, इनको लेके चलेंगे सबसे पहले। फिर बाद में है एजुकेशन का, वो एजुकेशन में इंशाअल्लाह हमारे फैमिली में सभी एजुकेटेड हैं, तो वो एजुकेशन को तो हम अलग ही तरीके से देखेंगे। और हम चाहेंगे कि गांव में जितने भी अनएजुकेटेड बच्चे हैं उनको एजुकेशन से जोड़ना।
हम्म। बाकी रोज़गार की बात करें तो युवा यहाँ पर बेरोज़गार बहुत होते हैं मेवात में, उसकी क्या वजह मानते हैं? क्योंकि देखिए मुखिया हैं आप लोग, तो किस तरह देखते हैं और किस तरह से मतलब इनको आगे बढ़ाया जा सकता है एक आम नागरिक की तरह, आप हमको ये बताएं।
इसके लिए हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। नंबर एक तो यहाँ पे जो कंप्यूटर लैब है वो लाने की कोशिश करेंगे अपने चौ-, महू चोपड़ा पे, और दूसरा एक लाइब्रेरी की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। हम गांव में लाइब्रेरी खोलेंगे जिससे हमारे गांव के बच्चे जो <clears throat> उसकी कंपटीशन की तैयारी कर सकें।
जी धन्यवाद। देखिए ये हम महू में थे और महू से हमारे साथ मोहम्मद जुबैर जी भी जो नवनियुक्त सरपंच है वो भी मौजूद रहे, उनके गांव के लोग भी हमारे साथ थे, परिवार के लोग, जिन्होंने बताया कि इस पंचायत का किस तरह विकास कराया जा सकता है, युवाओं को किस तरह आगे बढ़ाया जा सकता है। यहाँ पर चाहे लैब की बात हो, लाइब्रेरी की बात हो, ये सारी चीज़ों की जो फैसिलिटी हैं वो बच्चों के लिए दी जाएंगी तो कहीं ना कहीं बच्चा यहाँ मेवात का जो बच्चा है उनका भविष्य उज्जवल होगा और वो पढ़ पाएंगे और आगे बढ़ पाएंगे। बने आप हमारे साथ Dtv News पर कैमरा पर्सन इस्माइल जी के साथ मैं आपका अपना अजय कोहली, धन्यवाद।